तो दोस्तों आज की इस वीडियो में जॉन मिल्टन की पैराडाइज लॉट जो कि एक एपिक पोएम है उसका हिंदी में डिसकेशन किया जाएगा और दोस्तों अगर आप इसी पोएम का डिसकेशन इंग्लिश में सुनना चाहते हैं तो नीचे देवे लिंक को क्लिक किजिए और दोस्तों अगर भी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लिजे और बिल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि मेरे नहीं वीडियो से नोडिफिकेशन आपको मिलते रहे हैं लाइक कीजिए शेयर कीजिए और कमिट करके अपना यह अचनल लेवल का आख ओनान कोई हिरो होता है और अपना आपेश बहुत 와서 का मतलब यह है कि कपुलेट रिटेन इन अन्रायम्ड पेंटामीटर यानि कोई भी कपुलेट हो दो लाइन के पोएम हो यानि पोएम में जो दो दो लाइन करके होते हैं वो पेंटामीटर में हो मगर रायमिंग ना हो अन्रायम्ड कपुलेट हो अगर रायम्ड हो जाते हैं तो हिरोई कपुले मिल्टन हम जानते हैं कि 17th century का एक बहुत ही ग्रेट पोएट और politicians था, politicians इतलिए क्योंकि वो जो है पॉलिटिस वगेरा पर बहुत कुछ लिखा करते थे और यह first time publish हुई थी 1667 में तब वो 10 books में publish हुई थी और second edition Paradise Lost का publish हुआ इन 1674 में तब यह develop book में publish हुई थी और 1674 में John Milton की death भी हुई थी और John Milton 1608 में पैदा हुए थे और यह जो Paradise Lost है यह biblical story fall of man पर based है क्योंकि हम जानते हैं कि किस तरह से पहले तो Adam और Hugh वहाँ Paradise में रहा करते थे यानि वहाँ के जो Garden of Eden था वहाँ पर रहा करते थे हैं मगर उनका fall कैसे हुआ वहाँ से यानि जिसको हम कह सकते हैं कि हिंदी में उनका पतन कैसे हुआ तो किस तरह से उनको वहाँ Paradise से निकाला गया तो यह story यह Paradise Lost इसी main story पर based है और दोस्तों John Milton 1552 में completely blind हो गए थे at the age of 44 तो जैसा कि John Milton की एक poem है on his blindness आप उसको पढ़ सकते हैं आप जानते ही होंगे कि उसमें उन्होंने mention किया इस बात को और 1552 में completely blind हो गए थे और उन्होंने इस poem को लिखना शुरू किया 1558 में यानि पूरा complete blind होने के 6 साल के बाद और इसको उन्होंने finish किया 1563 में और चुकि पूरा complete blind हो गए थे तो उसको लिख नहीं सकते थे खुश से कभी किसी को hire कर लेते थे और dictate करते थे तो जो है इसको हाइर करते थे और type करता था कभी किसी friends से type कर लेते थे तो इस ताह से जो है milton ने dictate करके इस poem को type करा आया है और जब Milton इस poem को जब Milton ने लिखना शुरू किया उस वक्त मिल्टन जो है बहुत सारी परिशानियों से गुजर रहे थे पहली बात तो यह है उनकी जो फर्स्ट वाइफ है उसकी डेथ हो गई थी लगभग देर साल पहले पंदर महीने पहले उनका और उनकी एक बैटे की बैटेथ हो गई थी और मिल्टन खुद जो है गाउट यानि ज इस पोएम को लिखना शुरू किया और कुशी दिन के बाद पर उनका बच्ची पैदा हुई थी इनफेंट थी उसकी डेथ हो गई थी तो यानि मिल्टन ने जब इस पोएम को लिखना शुरू किया तो उस वक्त तो बहुत सारी परिशानियों से गुजर रहे थे और इसके रहे और लिखना हर किसी के बसकी बात नहीं हो सकती जो Goddess of Poetry होती है उनसे इंस्पायर होना चाहते हैं उससे इंस्पिरेशन लेते हैं तो वही हाल यहां पर भी है तो जो म्यूस है जो इंस्पायर होना चाहते हैं इस पोएम को लिखने के लिए और यह पोएम जो है कि एक ट्रेडिशन थी कि जो क्लाइमेक से इसको स्टार्ट किया जाए और फिर जो बैक्ग्राउंड है उसको बाद में नेरेट किया जाए और यह जो है पोएम मैंस फर्स्ट ओबीडियन्स यानि जो मैं चुकि एडम और यू कुछ और गॉड ने मना कर दिया था कि जो है त उसकी तरफ मत जाना उसको मत खाना मगर एडम और यू ने उस बात को नहीं माना और उसको खा लिया और इसी लिए यह जो है यह स्टोरी यह परडाइज लॉस्ट जो है मैंस फर्स्ट ओबीडियन्स के बारे में है कि जो है लिए यूमन बींग ने आत्मी ने या एडम और उन्होंने पहली बार जो है गौट को डिस ओबे जब किया था उसके बाद किस तरह से जो है उनका एडम और यू का फॉलूगा परडाइज से उनको यहां अर्थ पर ले आया गया अज्या मैं हम जहां पर जानते कि सद्ट जो थे सद्ट पहले एक एंजिल था नटस नट जसा कि और जैसे difficile penser और मायकल है याशिवार फकीषन गैटरिम यह बहुत सार स्डर्ड य०्ट सासे जन सद्ट और शेयका से किन दीवें पर कुए असरा से इनल को दिश उभब कर दिया था और से वह smaller गई और वह स्कुछ पर अपनी एकAh अरमी को तर्यार किया तो उसने अंदर अपनों पर किया और नो तसंटुनेत जो एक मैं और कियार किया से जो है God से बदला लेगा इस डिफीट का तो क्या करता है अपने पूरी आर्मी के साथ मीटिंग करता है और वो लोग अपने यहां पर एडम है और यह हुए है तो जो यहीं करता है जो सबस्क्ति करेंड रहें उसको और जो गॉड ने एक वर्ड क्रियेट किया है उसको हम लोग जो करक्ट कर देंगे तो इस तरह से हम लोग गॉड से बदला ले लेंगे तो फिर जो शैटन होता है चूंकि यह मेन होता है तो उसने उसने कहा है कि जो है इसका बदला मैं खुद लूँगा क्योंकि पहले मैं एंजल था और जो है गॉड ने जो है जो मैं चाहता था गॉड नहीं किया तो इसका बदला मैं खुद अकेले लूँगा तो अकेले जो है उसका revenge लेने के लिए जाता है और जब वो जाता है तो रास्ते में उसके दो sons दो बेटे मिलते हैं एक का नाम sin होता है और दोसरे का नाम death होता है और ओ दोनों बेटे इसके लिए अपने father के लिए shattern के लिए एक bridge बनाते हैं जो वहां hell से यहां world तक का बनाते हैं जो कि यह पूरे shattern से हैं या पर जो devils हैं या भी hill में रहते हैं तो उनके बेटे sin and death है वो shattern के लिए hill से लेकर world तक का एक bridge बनाते हैं ताकि उनके father को shattern को hill से world में जाना world से hill में आना easy हो जाएगा और तभी जो है God जो है predict करते हैं God जो है यह Adam and you तक यह खबर पहुचा देते हैं कि देखो कुछ जो है बहुत ही बुदा होने वाला है बहुत ही गरबर होने वाला है सैटान की जो है शैतान की कुछ planning कल लए तो इसलिए बहुत ही होश्यार रहना और अब यहां पर शैटन जो होता है वो चुपके से इडन गार्डन में यानि जो गार्डन आफ इडन होता है जो पैराडाइस होती है वहां पर चुपके से इंटर कर जाता है और जब वहां पर जाता है तो जो एक जो उसकी पैराडाइस की जो एक ब्यूटी है उसको देखक वहां को आख कर रहे होते हैं उसको चुपके से सुन लेता है एक चीज को मना किया है कि जो फुरूट आफ ना खाए उसको ना खाए उसके करीब ना जाए तो इस बात को शैटन जो है बहुत चुपके से सुन लेता है और फिर यह डिटर्मिन करता है कि जो है कि तरह से अडम और यू और कंविंज किया जाए कि और इस फूरूट को खा लें ताकि और गॉड को डिस ओबे करें जो कि तो असी दिन हम देखते हैं कि जब सो जाती है और वह एक dream देखती है जो एक देखती है कि उसने गॉड के command को disobey किया है और जब वह जब वो फिर एडम से इस बात को बताती है तो वह लोग उसको इतना ज्यादा care नहीं करते हैं कि चलो यह तो डिरीम था यह तो कोई बात नहीं थी और इसी दवरान उसके बाद ही जो है गॉड यह रैफेल एक एंजिल होते हैं उनको गॉड जो है वहाँ पैरडाइस में भेजते हैं एडमीव के पास भेजते हैं और उसे बोलते हैं कि देखो शैटन की नि सेवेंडेस के बाद आता है और गांड़ में उसकर रही होती है तो उससे पहले एंडम और इव ने यह इस सोचा कि खलो है यह थोड़ा अलग-अलग काम करते हैं तो यहां पर अकेले वहां पर गार्डन में होती है, काम कर रही होती है और अलब कहीं पर रहते हैं और यू के लिए वह एक माला बना रहे होते हैं कि यू को पहनाएंगे, तो साब जब देखता है कि शैटन जब देखता है कि इव alone है इव अकेले है तो इसको एक अच्छा मौका मिल जाता है कि इव को भैकाना बहुत ही easy होगा और दोस्तों अगर आप इस पूरे प्रजेंटेशन की PDF चाहते हैं तो आप इसको theacademicdomain.com से इसको डाउनलोड कर सकते हैं या फिर इसका link मैं यहाँ नीचे दे दूँगा आप वहाँ पर किलिक करके इसको डाउनलोड कर सकते हैं तो श्रैटन को एक अच्छा मौका में जाता है कि इव अकेले है उसको भैगाना बहुत ही easy होगा तब वो क्या करता है इव के पाथ आता है एक snake के form में उसकी beauty को appreciate करता है और बोलता है कि जो है यह जो God ने तुमको मना किया है यह जो fruit of knowledge खाने के लिए तो यह actually तुम्हारा God चाहता है कि तुम जो है fruit of knowledge खाओ मगर वो देखना चाहता है कि क्या तुम में वो crazy है क्या तुम में वो हिम्मत है क्या कि मेरे मना करने के बाद भी तुम खा रहे हो तो God तुम्हारी हिम्मत को देखना चाहता है हलागी God चाहता है कि तुम उसको खाओ तब उसके बाद इव क्या आती है उसकी बातों में आ जाती है और वो fruit of knowledge को खा लेती है जब खा लेती है तो उससे फिर एडम जबाते है तो एडम को inform करती है तो एडम को बहुत शौक लगता है उसको अंदाजा हो जाता है कि उने बहुत ही गलत काम किया है मगर अब क्या करे वो एडम सोचते हैं कि उनी का एक हिस्सा है जैसा कि यह माना जाता है कि मैन की रिप से ही विमिन की बर्थ हुई है तो एडम समझते हैं कि उनी का हिस्सा है तो जब भी रहेंगे उनी के साथ ही रहेंगे उससे अलग नहीं रहेंगे तो फिर एडम भी उस fruit of knowledge को खा लेते है है और इसलिए मिल्टन ने खाए कि जो है एक हिरोइक है और जादा सिनर भी यानि जादा पापी भी है क्योंकि इतनी अच्छे और यह यहां पर जानते है कि अब उन्हों ने जो है इस फॉर्बेडिन फूर्ट को खा लिया है तो अब यह जन्नत से निकाल दिये जाएंगे प हिरोइक क्रिक्टर है और जादा पापी इसलिए है की जानते है कि यह गलत काम है या वह चलो जो है शर्तां की बातों आके खा लिया था और बेहल गए हैं बहल गये तो साथ केarmed साथ में रहेंगे। तो इसलिए जो है मिल्टन ने कहा कि ओ यू से जादा सीना यू से जादा पापी एडम है। तो अब यह शैटान जब यू को खिला देता है तो यह बहुत ही विजयी करता है बहुत ही विक्टोरियस फिल करता है। चरक्ट करो तुरानिे के लिए में उनके पनिश्मेंट के लिए ताकि जो है वो कभी भी अपने पैदों पर खड़े ना हो सके जैसा कि सांप बनकर वहाँ पर गये थे ऐसी सांप बनकर रहेंगे वो खड़े नहीं हो सकेंगे सीधे तो यह उनको इस्ता से पनिश करता है गॉड और उसके बाद जब यह एटम यह जब वह फॉर्बरने फूर फूर्ट होता है जो फूर्ट आफ नॉलेज होता है उसको जब खा लेते हैं तो इनके अंदर एक जए शेक्स की फीलिंग आती है एक लश्ट की फीलिंग आती है तो उसके बाद जो जो है गॉड अपने सन को भीजते हैं और वहाँ पर एडम यह के पास और गॉड के सं सहना पड़ेगा अपनी फैंली के लिए उनको हमेशा काम करना पड़ेगा इस से पहले बो हो लोग परडाइस में थे तो कुछ मेहनत नहीं करनी पड़ती थी उन्हें सारी चीजे मिल जाती थी मगर अब यूव को या और भी जब वर्ड में आएंगे जितने भी लेडी होंगी जितने भी उमन होंगे सब को लेबर पेंद शहना पड़ेगा और जितने भी मैन होंगे सब को जो है अपनी लाइवलि ह करते हैं थोड़ा तू तू मैंमैं हो जाती है और जो है ढूरिंद करने करने कि मुझे से गल्स्पा एक तो फिर आडं錢 करते हैं कि हाने छो हो गया सो हो आफ हम लोग चलो साथ मेए रहेंगे जो आफ में बाटेंगे साथ में रहेंगे तो लोग रोते हैं रोते हैं आसु बहाते हैं पश्टाते हैं मगर अब कोई साइदा होने वाला नहीं है तो जब अपने एंजल माइकल को उनके पास भेजते हैं और माइकल एडम को एक जो वर्ड जो वर्ड गॉर्ड ने in-path Pasaday अब्र न करें यद्धा जब एक उसका एक विजन दिखाता है और उसमें दिखाता है कि जो है जिसतां से एडम को या फिर जो भी इमन बींग होंगे चाहे वह लेड़ी हो चाहे वह मैंड हो जो भी होंगे उनको जो है सेंब पैन सहहना पड़ेगा यानों को मैंन होगे उनको सहना पड़ेगा जिद्टे मेंन होगे उनको अपनी family Gen mentre के लिए चलानी के लिए लाعली हूड करना पड़ेगा कंहाना पड़ेगा खाने के लिए हम जानते हैं बई बिल्लिकल फ्रेज है बोधी पॉप्लर फ्रेज है तो माइकल ऐडम को यह बिताते हैं कि एक वक्त आएक लिगों जाएगी वर्ड में और बीस व्लिबन घंड जाएगी थो पूर है जितनेicamente creatures हैं सब कुछ जो डूब जाएंगे तो उसमें नुगा क्या करेंगे कि जो है हर creature से एक एक पेर लेंगे एक एक जोड़े को लेंगे और अपने जो boat में उनको ले लेंगे तो उसके बाद से फिर जब वो बलट खतम हो जाएगी वो जो खतम हो जाएगी तब फिर से जो है एक निव जनरेशन का एक निव जनरेशन वर्ड में होगी और वो यह भी बताते हैं कि जो चूंकि अब यह human being के अंदर होगा कि उस sin करेंगे पाप करेंगे तो Jesus Christ पर बाद में आएंगे और किस तरह से उनको जो है सूली पर चढ़ा दिया जाएगा किस तरह से उनको जो है hang कर दिया जाएगा और फिर उसके बाद जो है Jesus Christ दोबारा इस वर्ड में आएंगे और अपनी जान देकर फ फिर एडम और यह लास्ट में क्या करते हैं एक दोसरे का हाथ थामे हुए आखों में आशु भरे हुए उस एड़न अफ गार्डन से यानि जो वहां कर जो पैडाइस होती है वहां से निकल जाते हैं और इस वर्ड में आ जाते हैं